क्रिकेट में आंग तोर पर याद रहती है बड़ी बड़ी जीत अगर आप भारती क्रिकेट की लिहाज से देखें 1983 वर्ल्ड कप, 2011 वर्ल्ड कप और उसके रावा वर्ल्ड T20 2007 और चैंपनिस टोफी 2013 लेकिन 2007 वर्ल T20 में कुछ ऐसा हुआ था इसकी सालगिरा हर साल मनाई जाती है 19 सितंबर 2007 डर्बन किंग्समीट का वो मैदान भारत और इंग्लेंड की बीच वो लीग मैच था जो टीम जीती वो जाती सेमिफाइल में जो टीम हारती वो बाहर हो जाती लेकिन इस कहानी की पटकथा उससे कुछ दिन पहले लिखी गई थी इंग्लेंड में क्योंकि भारत जब वो टीट्वेंटी खेलने गया सा था उससे ठीक पहले इंग्लेंड में वंडे सीरीज खेल रहा था आखरी मैच था ओवल के मैदान में यवराज सिंग बॉल कर रहे थे और इंग्लेंड के ओल्राउंडर थे धिमिट्री मैस्क्रेहेनस वो बैटिंग कर रहे थे और उन्होंने यवराज सिंग को पांच गेन में पांच छक्के मारे हाला कि भारत ने उस मैच को जीता लेकिन यवराज सिंग अंदर से इंसल्टिट फिल कर रहे हैं और पांच छक्के जाब पांच गेन में खाते हैं तो फिर लोग मजाग तो करते ही हैं लेकिन यवराज ने ये तै किया था कि मैं सूद समेट वापिस लोटाऊंगा फॉरवर्ड आईया आप 19 सिंग्बर 2000 साथ वो मैच जहां पर भारत को शिरुवाद बड़ी अच्छी मिली 136 रन गंभीर और सहवाग ने बोर्ड पर लगा दिया जल्दी जल्दी लेकिन पर भारत की विक्टे गिरी और रंडेट भी गिर किया अचानक से यवराज सिंग पर ही आगी सरी बात यवराज के लिए एक अच्छी बात क्या हुई कि जब बैटिंग करने गए हाला कि उनके लिए उस वक्त वर्ल्टी 20 ठीक ठीक ही चल रहा था लेकिन जब बैटिंग करने गए तो एंडू फ्रिंट उफ इंग्लें के और बीच नोग जोग होई और यवराज का इंटव्यू उसके बाद मैंने किया था टॉर्नामेंट के बाद उनके मैंने पूछा था कि युवे आपको कब लगा कि अब छे के लिए ही जाना है तो उनका जब मैंने चौथा छक्का मारा तो मुझे याद आया कि 5 तो मैंने खाए हैं तो पांचवा तो मारना ही मारना है और कहते हैं जब मैं I was growing up तो मैंने रवी शासरी के छे चक्कों के बारे में सुना था और संदीप पाडल के